Hey guys, this is Arun, welcome to my channel. अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। सो गाइस, सबसे पहले I am so sorry क्योंकि मैंने काफ़ी दिनों से वीडियो अपलोड नहीं किया था। फाइनली मैं आज आपके सामने आ चुका हूँ। आपने मेरे जो पुरानी वीडियोस अगर आपने नहीं देखे तो आप देख सकते हो। पुराने वीडियोस में मेरे तो सिर्फ हाथ नज़र आते थे, आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ। फाइनली मैंने डिसाइड किया क्यों ना मैं आपके साथ बातें करूँ और बातें करते करते आर्ट वर्क भी करूँ तो आपको भी अच्छा लगे। सो, दोस्तों, आज मैं पेबल पर यानी कि एक स्टोन के ऊपर पेंटिंग बनाने वाला हूँ और ये स्टोन मैंने कहीं मार्केट से नहीं ख़रीदा है, तो ऐसे ही मुझे रास्ते में ये मिल गया था तो मैं इसे घर उठा कर ले आया हूँ। वैसे तो मुझे स्टोन पर पेंटिंग करना बहुत अच्छा लगता है। आपको मैं एक दिखा देता हूँ, यह भी स्टोन मुझे ऐसे ही रास्ते में मिला था तो मैं घर लेके आया था और उस पर मैंने ये खूबसूरत सी एक बीच टाइप वाले पेंटिंग बना दी थी, तो आप देख सकते हो। तो इसी तरह से आज मैं ये जो स्टोन है इसी स्टोन पर पेंटिंग करने जा रहा हूँ।
यहाँ पर मैं वाइट acrylic paint का यूज़ कर रहा हूँ, तो चलिए जल्दी जल्दी से हम इसे पेंट कर देते हैं। acrylic paint की जगह पर आप जेसो का भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास जेसो है तो आप जेसो का ही यूज़ कीजिए।
सो फाइनली गाइज, मैंने स्टोन के ऊपर या फिर पेबल आप जो कुछ भी कहे तो उसके ऊपर मैंने एक वाइट कलर का कोट अप्लाई कर दिया है। अगर आपके पास जेसो है तो ये जेसो काफ़ी अच्छा रहेगा, हालांकि जेसो का ही यूज़ किया जाता है। मेरे पास जेसो नहीं था इसलिए मैंने वाइट acrylic paint का यूज़ कर लिया है। तो पेंट होने के बाद हमारा जो पेबल है कुछ इस तरह से दिख रहा है, आप देख सकते हो। ठीक है, तो चलिए इसके ऊपर हम स्केचिंग करते हैं, फिर साथ में इसे कलर भी करेंगे।
तो चलिए फटाफट पेंसिल से यहाँ पर एक स्केच बना लेते हैं। यहाँ पर मैं एक छत बना रहा हूँ, आप देख सकते हो। तो ये छत बन गई है। छत के नीचे हल्की सी एक छोटी सी विंडो बनाते हैं और विंडो के नीचे एग्जैक्ट एक मेन डोर बना देते हैं और मेन डोर के बाद एक छोटी विंडो बना देते हैं। ठीक है।
सो गाइस, फाइनली मैंने स्केचिंग पूरी कर ली है और इसके ऊपर मैं अभी acrylic paint का यूज़ करने जा रहा हूँ। ये है मेरे पास सब acrylic पेंट्स, इसका मैं यूज़ करने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो मैं यहाँ पर छत को पेंट करने के लिए रेड कलर का यूज़ कर रहा हूँ। मुझे छत के लिए रेड कलर काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। आपको कौन सा पसंद आता है आप मुझे कमेंट करके बताइए। अब मैं घर की मेन दीवार को पेंट कर रहा हूँ। इसके लिए मैंने वाइट और हल्का सा ऑरेंज कलर दोनों मिलाकर ये रंग बनाया है। आपको कैसा लगा है मुझे कमेंट करके बताना है। तो चलिए फटाफट से इसे भी हम कंप्लीट कर देते हैं।
अब मैं पर्पल कलर की मदद से यहाँ पर एक छोटी विंडो पेंट कर रहा हूँ, आप देख सकते हो। और यही कलर मैं मेन डोर के लिए भी यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हम मेन डोर को कलर कर लेते हैं। तो चलिए घर को थोड़ा सा पेड़ पौधों के साथ डेकोरेट करते हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा सा ब्लैक कलर का यूज़ कर रहा हूँ, से थोड़ा सा ब्लैक कलर साथ में ग्रीन कलर का यूज़ कर रहा हूँ ताकि लीव्स यहाँ पर मैं बना सकूँ। यहाँ पर बहुत सारी लीव्स मैंने बना दी है, आप देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों, वाइट कलर की मदद से यहाँ पर हम भर भर के डिटेल्स ऐड करेंगे। डिटेलिंग से पेंटिंग में काफ़ी खूबसूरती आ जाती है। मुझे तो डिटेलिंग बहुत ज़्यादा पसंद है। तो चलिए इसे भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो इस तरह से ये हमारा डोर अब बन के रेडी हो चुका है। इस विंडो को भी हम कलर कर देते हैं। तो ये विंडो भी हमारी अभी बन चुकी है। सो गाइज, रेड कलर की मदद से यहाँ पर मैं कुछ फ्लावर्स बना देता हूँ जो कि हमारी पेंटिंग में खूबसूरती भर देगा। ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी सही लग रहा है। तो चलिए ब्लैक कलर की मदद से छत को कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर मैं छत के ऊपर इसी लाइंस खींच रहा हूँ, आप देख सकते हो काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइए। यहाँ पर भी थोड़ी सी मैं ब्लैक कलर से डिटेल्स ऐड कर रहा हूँ, कुछ एरियाज़ को मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, काफ़ी अच्छा लग रहा है। मुझे पता नहीं था गाइस कि इतना खूबसूरत बनेगा। चलिए यहाँ पर भी हम ब्लैक कलर का यूज़ कर देते हैं, ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पर भी मैं इसे कंप्लीट करता हूँ, विंडो को भी कंप्लीट कर लेते हैं। ब्लैक कलर की मदद से छत पर भी हम इस तरह से लाइन खींचते हैं।
सो गाइज, हमारी पेंटिंग पूरी हो चुकी है। आप इमेजिन नहीं कर सकते, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनी है। तो चलिए हमारी पेंटिंग के ऊपर हम एक वार्निश का कोट अप्लाई कर देते हैं।
तो यहाँ पर मैं एक वार्निश का कोट अप्लाई कर रहा हूँ। तो चलिए इसे फटाफट पूरा वार्निश कर देते हैं। तो ये वार्निश होने के बाद इस तरह से दिखाई दे रहा है।
सो फ्रेंड्स, काफ़ी मेहनत के बाद हमारी पेंटिंग फाइनल हो चुकी है। वार्निश करने के बाद वो किस तरह से दिखती है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, वार्निश करने के बाद काफ़ी खूबसूरत दिख रही है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.